Student, welcome back to my YouTube channel Arihant lecturer. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो छात्र अभी तक कुछ नहीं पढ़े, ठीक है, क्या वो जनवरी से पढ़कर या एक महीने में पढ़कर Topper बन सकते हैं या 80 से 85% ला सकते हैं, ठीक है, या 90% ला सकते हैं, तो क्या ये पॉसिबल है? मैं कहूंगा हाँ, तो आप शॉक्ड हो जाओगे, कहोगे यार ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। जी हाँ, मैं एक ऐसे ट्रिक आज आपके साथ शेयर करने वाला हूं जिस बच्चे की तैयारी केवल और केवल 10% हुई है या 0% हुई है वो 80% ला देगा, और जिसकी तैयारी 30% 40% हुई है अभी तक, ठीक है, वो 90% ला देगा। 110% एक बार आप इस पर विश्वास करना और वीडियो को अंत तक देख लेना। 110% मैं गारंटी जो बताऊंगा वो अभी तक किसी ने आपको नहीं बताया होगा, ठीक है। देखो, अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ में हो, ठीक है, और आपको बोर्ड एग्जाम देना है तो ये वीडियो आपके लिए गोल्डन वीडियो है, ठीक है। इस वीडियो को मिस मत करना, अदरवाइज आप दोबारा जान नहीं पाओगे कि बिल्कुल कम समय में एग्जाम की क्या, एग्जाम हैक ट्रिक क्या है कि हम इंस्टेंटली यानी कम समय में और एग्जाम हैक कर कर कैसे हम 85% 90% ला सकते हैं, ठीक है। तो आप अगर बोर्ड के छात्र हो तो अपना 10 से 15 मिनट निकालकर इस वीडियो को, मैं कहता हूं आपसे एक रिक्वेस्ट कहता हूं कि आपने इस पर क्लिक किया, आप एक लकी इंसान हो, बट लकी कब होगे जब 10 से 15 मिनट निकालकर इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लोगे। वो टेक्निक शेयर करने वाला जो टेक्निक आपको अभी तक किसी ने नहीं शेयर किया है। मैं पिछले साल की बात बता रहा हूं, एक कमजोर छात्र जो करा था सर मेरे केवल 20% आ सकते हैं, 30% थर्ड डिवीजन से पास होऊंगा, मैंने उसको 81% दिलवाया, ठीक है। क्या टेक्निक थी, कैसे लाया 81%, जिसका आप कहोगे सर मेरी मैथ अभी तक मेरी तैयारी नहीं हुई, मैथ में बिल्कुल कमजोर हूं, साइंस में कमजोर हूं, इंग्लिश में कमजोर हूं, तो कैसे आप कहते हो कि 80% 85% ला सकते हो? टेक्निक है भाई मेरे पास, ठीक है, और प्लस मेरी एक्सपीरियंस है। मैं जो बताऊंगा अगर आप उसे कर दिए, आज से फॉलो करना स्टार्ट किए, तो आपका एग्जाम के बाद जो रिजल्ट आएगा उसे देखकर आपके पेरेंट्स एंड आपके टीचर भी शॉक्ड हो जाएंगे और उनकी जम, पैरों के तले की जमीन खसक जाएगी, ठीक है। जो छात्र अभी तक कुछ नहीं पढ़ रहे, जनवरी से पढ़कर यानी मात्र एक महीना आपके पास बचा हुआ है, Topper कैसे बन सकते हैं, यानी एक अच्छे परसेंटेज कैसे ला सकते हैं, एक बार इस ट्रिक से आप पढ़कर देख लो, जो चीजें आ जाएंगी ना आप भी कहोगे कि क्या सर आपने बताया था। इस वीडियो को ओपन कर कर आप thanks बोलने आओगे, ठीक है। 95% मार्क्स आपको बिल्कुल पक्का मिलेगा, ऐसा कोई नहीं बताएगा। टेंथ ट्वेल्थ वाले हो तो वीडियो पूरा देख लेना, ठीक है। लास्ट यही मौका बचा है, दिखा दो सबको अपनी असली औकात। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होता है, पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, ठीक है। तो आइए एक एक चीजों को हम समझते हैं। होगी कि सर मेरी तैयारी कुछ भी नहीं है, सब्जेक्ट में अब क्या क्या हमको पढ़ना है, ठीक है। तो देखो, कोई भी टॉपिक को जल्दी याद कैसे करना है, जब मुझे मेरी तैयारी नहीं तो हैंड राइटिंग लिखावट खराब है तो उसे कैसे हमें सुधारना है, क्योंकि हैंड राइटिंग पे आपके 10 से 15 नंबर कटते हैं, ठीक है। तो इसको सुधारना कैसे है, अगर खराब है तो बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखे टीचर पूरा नंबर हमें दे दे, ठीक है। और kam Samay Mein आपको 95% मार्क्स कैसे लाना है, बोर्ड एग्जाम में हर साल आने वाले वायरल प्रश्न को कैसे पहचानना कि ये प्रश्न वायरल है और 110% यही प्रश्न बोर्ड एग्जाम में आएंगे, ठीक है। अब इस ट्रिक से कैसे पढ़ते हैं, ठीक है, Topper कैसे पढ़ते हैं, कमजोर छात्रों का 85% मार्क्स बिल्कुल पक्का मैं दिलवाऊंगा, कैसे दिलवाऊंगा वो चीजें हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। Topper अब सिर्फ ऐसे, ठीक है, ऐसे और यही पढ़ते हैं। क्या आपको पढ़ना है, देखो एक Topper भी पूरे साल पढ़ा है, अब उन चीजों को बुक को नहीं पढ़ेगा, वो क्या करेगा, शॉर्ट एक क्वेश्चन बैंक ले लेगा, उसी क्वेश्चन बैंक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ेगा। लेकिन आपको कैसे पढ़ना, आप कहोगे कि Topper का तो मैथ मजबूत था तब तो वो ला सकता है, ठीक है, साइंस मजबूत था क्योंकि उसने पूरे साल पढ़ा है, इंग्लिश मजबूत है उसका तो वो तो ला देगा, लेकिन मैं कमजोर हूं, मेरा मैथ सही नहीं है, मेरा इंग्लिश सही नहीं, तो मैं कैसे लाऊंगा भाई, इसके विषय में आप कुछ बताओ। देखो आप अब सभी को सिर्फ यही पढ़ना है, क्या रिपीटेड क्वेश्चन आप तैयार करो, एक क्वेश्चन बैंक लो, ठीक है। ये क्वेश्चन बैंक आपका मैथ का भी हो सकता है, हिंदी का भी हो सकता है, इंग्लिश का भी हो सकता है, यानी आपको सभी सब्जेक्ट का क्वेश्चन बैंक ले लेना। अब क्या करना है, अब देखो क्वेश्चन बैंक आप नहीं ले सकते तो मेरे वीडियो के वायरल मॉडल पेपर देखो, वायरल क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन नहीं आया तो मैं अपना नाम बदल दूंगा, ठीक है, मैं यही दावा करता हूं। तो आप क्या करना है, मैथ, हिंदी और इंग्लिश सभी सब्जेक्ट का आपको क्या कर लेना है, क्वेश्चन बैंक ले लेना है। एंड क्वेश्चन बैंक से आपको टिक क्या करना है, एक चैप्टर से, ठीक है, वन चैप्टर से आपको क्या करना है, टिक वन चैप्टर से आपको 5 प्रश्न डेली तैयार करने, ठीक है। वो 5 प्रश्न केवल से तैयार करने, आपके बोर्ड एग्जाम ना रिपीटेड किए गए, जैसे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है उसके आगे लिख दिया जाता है कि ये 2022 में आया हुआ है, तेईस, 2022 और 23 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, 21 में आया हुआ है, 18 में आया हुआ है, 19 में आया हुआ है, तो वो क्वेश्चन क्या होता है, वेरी आईएमपी होता है, यानी वेरी इंपॉर्टेंट होता है। क्वेश्चन को आपको तैयार करना है, ठीक है, एक चैप्टर से 5 क्वेश्चन को तैयार करते हो। अगर आप कहोगे कि सर मैंने तैयार कर लिया और क्वेश्चन नहीं आया, तो ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जो क्वेश्चन बैंक, जो आपका पेपर बनता है ना, वो क्या किया जाता है, पिछले 5 सालों का मॉडल पेपर देखा जाता है और वही क्वेश्चन डाला जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाला जाता है। और पेपर जो होता है ना वो कमजोर से कमजोर छात्रों को ध्यान में रख-, ध्यान में रखकर बनाया जाता है, ठीक है, ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे पास हो जाए बोर्ड एग्जाम में। तो आपको रिपीटेड क्वेश्चन को तैयार कर लेना, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में ना हमने बताया कि कमजोर से कमजोर छात्रों को ध्यान में रखकर ये पेपर बनाया जाता है और ये देखा जाता है कि ज्यादा से ज्यादा छात्र बोर्ड एग्जाम में पास हो जाए, ठीक है। और वही रिपीटेड क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। और जो लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन, जैसे 6 मार्क्स के क्वेश्चन हो जाए, एसएसटी में आपका 8 मार्क्स का क्वेश्चन हो गया, 4 मार्क्स के जो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, ज्यादातर रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, बार बार वो क्वेश्चन रिपीटेड करते हैं, ठीक है। अगर एक साल ये बोर्ड एग्जाम में आया हुआ है तो एक साल का गैप देकर फिर आता है, ठीक है, क्योंकि आपके पूरे आपका जो सेट बनता है पेपर का सात सेट बनता है, किसी न किसी में वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो आपको उन सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को तैयार कर लेना है। और हमारे यूट्यूब वीडियो जो हमारा चैनल है इस पे आपको repeated question, very very important viral प्रश्न, प्रीवियस ईयर के पेपर और मॉडल पेपर कराए जाते हैं, ठीक है। अगर मैं कहता हूं ना हिंदी के मॉडल पेपर को अगर आप छह मॉडल पेपर को हिंदी के हमारे सुन लेते हो तो आपका सत्तर नंबर हिंदी की औकात नहीं कि इससे बाहर एक भी प्रश्न आ जाए, ये मैं दावा करता हूं, ठीक है। तो आपको केवल सुन लेना, आप पढ़ो मत, उस पर ध्यान मत दो, केवल सुन लोगे ना तो बोर्ड एग्जाम में आएगी तो चीजें लिख लोगे। पंचानवे परसेंट लाने के लिए अब आपको कम समय में बुक से कभी रिवीजन नहीं करना। ये बहुत सारे छात्र करते क्या है कि यार मैं एक बार रिपीट कर लेता हूँ बुक, लास्ट में रिवीजन कर लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं किसी चीज से पढ़ लूंगा। तो आपको क्वेश्चन बैंक ले लेना है या वीडियो देख देख कर आप नोट्स भी बनाकर पढ़ सकते हो यूट्यूब की वीडियो, ठीक है। क्वेश्चन बैंक लेकर मैंने बताया कि हर चैप्टर से पांच छह क्वेश्चन को तैयार करो और उसको एक नोट्स बनाओ, ठीक है। एक नोट्स बनाकर उसको लिखोगे ना तो हैंडराइटिंग भी अच्छी होगी और वो चीजें तैयार होगा। और जो चीजें एक बार लिख लोगे ना तो एग्जाम में अगर वो चीजें आती है तो आप उसे तुरंत उसका आंसर आप लिख सकते हो बनाकर अपने शब्दों में। तो ये चीजें आपको फायदा होती है। एंड नेक्स्ट जो टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक है कि आप कहोगे कि सर कोई भी टॉपिक को जल्दी याद कैसे करें, ठीक है। देखो आपको कोई भी किसी भी क्वेश्चन का आंसर याद करते समय आपको पॉइंट बना बनाकर याद करना है। पॉइंट कैसे बनाओगे आप, जैसे कोई लॉन्ग क्वेश्चन आप तैयार कर रहे हो, ठीक है, तो आप उसमें देखो कि मेन मेन पॉइंट यानी ये कब स्टार्ट हुआ था और ये कब समाप्त हुआ था और इसका जो बॉडी है मेन है इसमें किसके लिए बोला गया है, ठीक है, उसका छोटा छोटा पॉइंट बना लो, उससे रिलेटेड कुछ रख लो। जैसे मैं आपको बता दूं, जब मैं आपको कंफ्यूजन होता है, जैसे यहाँ पे एफ बराबर अरुद मैंने याद किया था, ये क्या था कि देखो मैंने इसका पॉइंट ये बनाया था कि जब भी आपका दृष्टि आ जाए, ठीक है, कोई भी दूर दृष्टि आ जाए तो उसमें किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, तो अगर उसमें फोकस कैसी होती है, जैसे अवतल दर्पण जब दिया है तो उसमें जो फोकस होगी वो ऋणात्मक, उत्तल दर्पण दिया है तो फोकस धनात्मक होगी, ठीक है। और आपका मैं एक नादू बनाया था इस तरह से, जिसमें मैंने ये कहा था कि जब आपका देखो निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है और दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है इसके निवारण के लिए, ठीक है। तो छोटा छोटा आपको टॉपिक बनाकर उसे तैयार कर लेना। आंसर याद करते समय आपको कीवर्ड को जरूर ध्यान में रखना है कि इसका कीवर्ड क्या है, यानी इस चीज को हम तैयार करेंगे, ये याद करेंगे तो पूरा पूरा क्वेश्चन का आंसर हमें याद हो जाएगा, ठीक है। उस तरह से जैसे आपका कोई भी चीज हो गया, जैसे मैंने बताया आपको, जब मैं सोरठा छंद, ठीक है, सोरठा छंद का जब उदाहरण मुझे भूल जाता था कि क्या होगा, तो मैं उसका ट्रिक बना लिया था एस एस, ठीक है। एस एस का मतलब हो गया कि देखो यही कीवर्ड हो गया, ये हो गया आपका सोरठा छंद यस पर, ठीक है। और यस पर हो गया उसका एग्जाम्पल, सुनी केवट के बैन प्रेम लपेटे पटे बेसे करुणायन चीतही लखत जानकी तन, ठीक। ट्रिक से मैं इसका कीवर्ड बना लेता था, ठीक है। कीवर्ड आपको किसमें ध्यान देगा, ये बोर्ड एग्जाम में आंसर को तुरंत याद करने के लिए ध्यान में आ जाएगा, ठीक है।
याद करने के बाद बिना देखे उस टॉपिक को, उस आंसर को एक बार जरूर लिख लो, ये चीजें आपको कभी नहीं भूलने देगी, ठीक है। तो आपको बिना देखे एक बार उसे लिखो और एक बार गलती होगी फिर उसको देखकर फिर लिखोगे तो दूसरी बार जो लिखोगे ना तो उसमें केवल 100% में से 70% गलती लिखी। अगर तीसरी बार लिख दिए तो आप सीधा सीधा उसमें 10% केवल गलत रहेगा और बाकी एकदम सटीक टू सटीक आप लिख पाओगे, ठीक है। और हैंड राइटिंग आपका लिखावट है तो उसे कैसे सुधार, डेली 2 पेज लिखो, ठीक है। आपको ऐसे लिखना है जैसे मैं एग्जाम हॉल में लिख रहा हूँ, ये नहीं कि मन, यानी कि लिखने के लिए आपको एक पोजीशन में आना पड़ेगा, ठीक है। आप बैठ कर लिखिए, अच्छी तरीके से लिखिए, आपके हाथ का मोमेंट सही होना चाहिए, पेन पकड़ने का तरीका सही होना चाहिए और दो शब्दों के बीच में एक पेन का गैप जरूर देकर लिखिए। मैं आपको कॉपी देखो, ये एक एग्जाम की कॉपी है और इसमें देखो क्या किया गया है कि यहाँ पे इसकी हैंड राइटिंग खराब है, ठीक है, लेकिन शब्दों से शब्दों के बीच की दूरी आपको एक पेन इतना करना है और आप जिस एंगल पे लिख रहे हो उस एंगल पे पूरा पूरा लिखना है, ठीक है। 90 डिग्री से कम पे लिखते हो तो 90 डिग्री से कम पे लिखो, 90 पे लिखते हो तो 90 पे लिखो, 90 से ज्यादा पे लिखते हो तो पूरी की पूरी शब्द 90 से ज्यादा पर लिखना है। और जो भी शब्द उसके नीचे कहाँ पे अंडरलाइन करना है, कहाँ पे हेडिंग डालना है, कहाँ पे ब्लैक पेन का यूज करना है, कहाँ पे ब्लू का यूज करना है, कहाँ पे हाईलाइटर का यूज करना है, कहाँ पे स्केच का यूज करना है, ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हमारी कॉपी कैसे लिखो बोर्ड एग्जाम में आप देखकर पूरी चीजों की जानकारी ले सकते हो। अब नेक्स्ट टॉपिक देख लेते हैं, आपको बता देता हूं। देखो आपको करना क्या है कि स्कोरिंग सब्जेक्ट को ध्यान में देना। अगर आप कहोगे कि मेरा मैथ कमजोर है, ठीक है, और साइंस कमजोर है, तो आपको क्या करना है, इसमें मैथ और साइंस में क्या करना है। मैथ और साइंस के मैंने कहा कि क्वेश्चन बैंक लो या इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर सॉल्व करो, ठीक है। इसमें क्या करो कि एक क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, 4 नंबर का 3 नंबर का, उसे अलग अलग सॉल्व करो, 2 नंबर वाले को अलग, 4 नंबर वाले को अलग। तो उसको क्या कर दो, एक बार आप देखकर हल करो, उसका 3 बार आप प्रैक्टिस करो। कितने बार प्रैक्टिस करना, 3 बार। टोटल आपको 50, ठीक है, 50 क्वेश्चन को तैयार कर लेना है। अगर नहीं हो सकता तो आप 25 क्वेश्चन को तैयार करो। मैथ के ऐसे क्वेश्चन को तैयार करो जो रिपीटेड लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन जो होते हैं ना, 5 नंबर 6 मार्क्स के, वो मैथ में रिपीट करते हैं। और अगर नहीं आते तो मैथ में मैंने देखा है, मैथ तो मैं खुद पढ़ाता हूं, तो उसमें ये जो क्वेश्चन होता है ना, अक्सर क्वेश्चन बार बार वही टाइप के आते हैं, केवल उसके अंक चेंज कर दिए जाते हैं। तो आप उसके मेथड पे ध्यान दो कि यार ये इस मेथड से लग रहा है, अगर इस टाइप के एक क्वेश्चन को और लो अंक बदल कर, अगर ये क्वेश्चन आ जाता तो मैं उसको भी हल कर लूंगा, ठीक है। तो देखो मैथ हो गया, साइंस हो गया, आपका इंग्लिश हो गया, ठीक है, इंग्लिश हो गया, और आपका एसएसटी हो गया, और ट्वेल्थ में हो पीसीएम सब्जेक्ट तो पीसीएम सब्जेक्ट, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, ये एसएसटी जो है ये स्कोरिंग सब्जेक्ट है, इंग्लिश भी आपका स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है, और आर्ट तो बिल्कुल स्कोरिंग सब्जेक्ट है, आर्ट, ठीक है। इन सभी में तो फोड़ दो यार, ये सब चीजें एसएसटी जो है तैयार करने वाली सब्जेक्ट है। इसमें आप 90 नंबर ले आओ, इसमें 90 नंबर ले आओ, ठीक है, आर्ट में आप 90 नंबर ले आओ। और साइंस में अगर आपकी ना, अगर आपकी 56 नंबर 50 नंबर भी आते हैं, और मैथ में आपका कितना नंबर आ जाए, चौबीस नंबर आ जाए, पच्चीस नंबर आए, तो भी आपका इक्यासी परसेंट बन जाएगा मार्क्स, ठीक है। तो आपको सबसे ज्यादा फोकस किस पे करनी, जो कमजोर उसका टेंशन मत लो कि ये चीजें हमारी कमजोर है, साइंस हमारी कमजोर है, नहीं कमजोर है ना तो आप उसको पढ़ो, लेकिन उस पर पूरा समय मत दो दिन भर का कि जो और भी स्कोरिंग सब्जेक्ट है उसमें भी आप कम नंबर ले आओ। इन सब चीजों का आपको ध्यान देना। इंग्लिश आपको तैयार कर लेना है, ये रटने वाली चीजें आप तैयार करो ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करो, मॉडल पेपर तैयार करो, उसी मॉडल पेपर के हिसाब से पेपर आता है, ठीक है। एसएसटी तैयार करो, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें नब्बे नंबर पंचानवे नंबर लेकर आओ, आठ में लेकर आओ नब्बे से पंचानवे नंबर, ये सब चीजें को आपको पढ़ोगे कहाँ से, ठीक है। इंग्लिश के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाते हैं उसको तैयार करो, एसएसटी के important question model paper question bank से ही तैयार करो। आर्ट में आपको कुछ नहीं बनाने आता तो आप कोई भी एक यूट्यूब पे मंगा लो कि आर्ट में क्या बनाए, अब आपको नेचुरल सीन बनाना है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, तो बता दो कि नेचुरल सीन बनाने की क्या प्रोसेस होते हैं, रंग कैसे भर जाते हैं, सब कुछ आपको डिटेल्स में मिल जाएगी। और पंचानवे परसेंट आपको लाने के लिए ना सुबह चार बजे उठकर आपको पढ़ना पड़ेगा। रिवीजन आपको जरूर करना है, फालतू चीजों में अपना समय टाइम वेस्ट मत करना, बिल्कुल ना करें। डेली आपको दस आवर पढ़ना है, ठीक है, दस घंटे पढ़ना ही पड़ेगा, अदरवाइज आपका कोई भी नैया पार नहीं लगा सकता, ठीक है। मन लगाकर पढ़ना है और पंचानवे परसेंट लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। सभी सब्जेक्ट को आपको समान समय देना है। जैसा आपका मैथ हो गया, ठीक है, तो ये मत सोचो कि मैथ टफ है तो मैं इसकी पूरा दस घंटा दे दूं। मैथ हो गया, इंग्लिश हो गया, इन सभी को क्या करना है, एक समान समय दो अपने हिसाब से, ठीक है। आप एक टाइम टेबल बनाओ और इसी हिसाब से दो। जैसे मैथ हो गया, इंग्लिश हो गया, एसएसटी हो गया, आपका आर्ट हो गया, ठीक है, हिंदी हो गया, पीसीएम सब्जेक्ट। तो मैथ को आपको कितना के दोपहर में आप पढ़ सकते हो या रात में मैथ को एक इस समय दो घंटे पढ़ना है, ठीक है। मैथ को टू आवर्स का समय देना है, इंग्लिश को वन आवर का समय देना है। इसमें क्वेश्चन बैंक देखो, हर ईयर्स के आपको पैसिव वॉइस को करना है, नरेशन को करना है, ट्रांसलेशन को करना है, ठीक है, और जो प्रोज पोएट्री सप्लीमेंट्री के क्वेश्चन होते हैं उनको तैयार कर लेना है। जो इंपॉर्टेंट होते हैं वो बार बार वही क्वेश्चन आते हैं। एसएसटी में क्या देखना है, आपको एक बार पढ़ना है और उसको एक बार लिख कर अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करना है, ठीक है, कि एक बार आपको पढ़ना है और दूसरी बार उसको लिख कर प्रैक्टिस करना है, अभ्यास करना है, तो आपको चीजें लंबे समय तक याद रहेंगी। आर्ट में भी वही करना है आपको, हफ्ते में एक बार कोई ना कोई ड्राइंग बनाना है। हिंदी में आपको क्या करना है, मॉडल पेपर तैयार कर लोगे, मैं बेड़ा पार करा दूंगा आपका। सत्तर परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता, मैं पूरा मॉडल पेपर इसमें करा रहा हूँ, ठीक है। पीसीएम सब्जेक्ट है, इसको दो घंटे डेली पढ़ो, अभ्यास करो इसका अच्छी तरीके से, डेरिवेशन वगैरह देखो, इन सब चीजों को देखोगे तो हंड्रेड टेन परसेंट मैं गारंटी कहता हूँ कि आपको पंचानवे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता।